फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे क्रोप टॉप ब्लाउज डिज़ाइन। इसे हम बनाएंगे प्रिंसेस कट पर 35 साइज़ का बनाएंगे। तो अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन की बटन ज़रूर दबाइएगा। तो यहाँ पर लाइनिंग ली है हमने वन मीटर, शॉर्टन फैब्रिक लिया है 80 सेंटीमीटर और Main Fabric हमने यहाँ पे वन मीटर लिया है। ऑर्गेन्जा फैब्रिक लिया है मैंने ये, और इसकी कटिंग हम पहले पेपर पर करेंगे। तो फ्रंट की फ्रंट के लिए हम इसको कट करेंगे। तो blouse की जो टोटल लेंथ है, क्रॉप टॉप जो है हमारा, उसकी टोटल लेंथ हमें रखनी है 15.5 इंच। वन इंच इसमें प्लस करेंगे मार्जिन के लिए, तो हमें यहाँ पर 16.5 इंच लेना है। इस तरह से मार्किंग करते हुए हमें स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करनी है। अब यहाँ पर देखिए हमें एक्स्ट्रा लेना है यहाँ पे 2.5 इंच। तो इस तरह से 2.5 इंच पर हमें मार्किंग करनी है। ये हमें blouse में एक्स्ट्रा लेना है। तो देखिए 2.5 इंच पर हमने मार्किंग करते हुए इसे स्ट्रेट में लाइन को ड्रॉ कर लेना है। तो देखिए यहाँ पर हमने लाइन को ड्रॉ कर लिया है। अब जो लाइन ड्रॉ की है उसके साइड से हमें मार्किंग करनी है शोल्डर की। तो शोल्डर लेना है हमें सेवन इंच, शोल्डर का हाफ लेना है। तो सेवन इंच पर हमने मार्किंग की है। आर्महोल लेना है हमें सिक्स पॉइंट फाइव इंच। तो इस तरीके से स्ट्रेट में सिक्स पॉइंट फाइव इंच पर मार्किंग करेंगे। और यहाँ पर हमें चेस्ट का फोर्थ पार्ट लेना है। तो चेस्ट है हमारा थर्टी फाइव, उसका फोर्थ पार्ट लेना है एट पॉइंट सेवन फाइव इंच। तो एट पॉइंट सेवन फाइव इंच पर हम मार्किंग करेंगे। फ्रंट पार्ट है तो टू पॉइंट फाइव इंच प्लस करना है मार्जिन के लिए। यहाँ से हम स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे। नीचे के साइड से हमें वन इंच एक्स्ट्रा लेना है टक्स के लिए। तो देखिए इस तरीके से हमें लाइन को ड्रॉ करना है। तो देखिए एक्स्ट्रा ले लिया, वन इंच से आर्महोल के साइड गोलाई देनी है। ये देखिए इस तरीके से हमने गोलाई दे दी है। तो जो नॉर्मल कटिंग होती है वो हमने यहाँ पर मार्किंग कर ली है इसकी। और अब यहाँ पर हम प्रिंसेस कट की मार्किंग करेंगे। तो यहाँ से हमें 3.5 इंच पर मार्किंग करनी है और टक्स पॉइंट आएगा हमारा 10 इंच पर। तो देखिए 10 इंच पर हमने मार्किंग की। अगर आप थर्टी सिक्स साइज़ का blouse बनाते हैं तो आपको टक्स पॉइंट टेन पॉइंट फाइव इंच पर लेना है, साढ़े दस इंच पर लेना है। तो यहाँ पे थर्टी फाइव इंच है तो हमने टक्स पॉइंट टेन इंच पर लिया और इस तरीके से प्रिंसेस कट का शेप दिया है।
टक्स की मार्किंग करेंगे। तो देखिए यहाँ से 1.5 इंच पर हमें मार्किंग करनी है, तो मैं एक साइड से ही यहाँ पर मार्किंग कर रही हूँ। लेंथ हमें इसकी ज़्यादा रखनी है तो हमें 3.5 इंच पर स्ट्रेट में हमने मार्किंग की है। अगर अगर 14 इंच तक रखते हैं तो आप इसकी जो हमने 3.5 इंच ली है वहाँ से आप 2 इंच ही लीजिएगा। अब देखिए यहाँ पर प्रिंसेस कट की मार्किंग कर ली हमने। यहाँ पर जो हमारा आर्म होल है जहाँ पर हमने प्रिंसेस कट की शेप दिया है वहाँ से हमें 1.5 इंच पर मार्किंग करनी है और यहाँ से हमें स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करनी है। ये देखिए स्ट्रेट लाइन हमने ड्रॉ कर ली और अब इसे हम कट करेंगे। ये देखिए इस तरीके से हमने इसे कट कर लिया है। सेंटर से हम इसे कट करेंगे और यहाँ पर हम डिज़ाइनर कॉलर बनाएंगे इसमें। तो देखिए जो एक्स्ट्रा लिया है वो हमने यहाँ पर इस तरीके से लिया है। ये देखिए यहाँ पर इस तरीके से दोनों ही साइड से फोल्ड कर लेना है। ये देखिए इसे हमने फोल्ड कर लिया है और अब इस तरीके से हम इसे रखेंगे एक के ऊपर एक करके। ये देखिए इस तरीके से, और साइड का ये पार्ट हो जाएगा और जो अपर पार्ट है अब उसे हम कट करेंगे। तो देखिए यहाँ पर हमें इस तरीके से मार्किंग करनी है, जितना भी नेक आपको रखना हो। तो जो नेक है हमारा उसमें हमें यहाँ पे फैब्रिक को लगाना होगा। तो यहाँ पर मैंने 3.5 इंच के समथिंग यहाँ पे मार्किंग की है। और देखिए एक पेपर हमने और लिया, फ्रंट पार्ट को इस तरीके से रखना है और इसकी एज it is marking करनी है पहले हमें, जहाँ पर हम कॉलर लगाएंगे ना वहाँ की। और साइड से भी हम इसकी एज it is marking करेंगे। तो जो हमने एक्स्ट्रा जो फैब्रिक था ऊपर अपर पार्ट जो कट किया था उसे हमें यहाँ पर रख लेना है इस तरीके से। और यहाँ पर हमें शेप दे देना है आर्म होल का, जो शोल्डर और आर्म होल के पास जो होता है वो हमने यहाँ पर इसको इस तरह से मार्किंग कर ली है। स्ट्रेट में हम यहाँ पे मार्किंग करेंगे इस तरीके से।
और अब देखिए यहाँ से भी हमें स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करनी है। तो लाइन को हमने यहाँ पे ड्रॉ कर लिया, नेक की कटिंग करेंगे। नेक की विड्थ हमने यहाँ पर रखी है 3.5 इंच और नेक की लेंथ हमें रखनी है 3 इंच। एक बॉक्स बनाना है हमें, इसमें राउंड शेप ड्रॉ करना है। कट करेंगे इसे और देखिए यहाँ से हमें वन इंच एक्स्ट्रा लेते हुए कट करना है क्योंकि हमें इसे एक्स्ट्रा फैब्रिक चाहिए होगा स्टिचिंग के लिए। तो हमने यहाँ पर साइड से वन इंच एक्स्ट्रा ले लिया है और इसे कट किया है। नेक को हमें एज it is he cut करना है जैसे हमने मार्किंग की है। तो देखिए इस तरीके से हमने इसे कट कर लिया। अब सारे पार्ट्स हमारे यहाँ पर कट हो चुके हैं। तो देखिए जो नेक है, जो डिज़ाइन है हमारी फ्रंट की, वो इस तरीके से आएगी। तो आप इसे क्रॉप टॉप पे ज़रूर बनाइएगा, बहुत ही प्यारा लगता है ये पहनने पर। और इसका जो लुक है वो इस तरीके से आएगा। अब इनकी कटिंग हमें Lining Fabric पर करनी है। तो देखिए इस तरह से फ्रंट पार्ट को हमने रख लिया है और बैक पार्ट की भी मार्किंग हमने यहाँ पर कर ली है। ये देखिए तो उसकी टोटल लेंथ 16.5 इंच रखी है। शोल्डर रखा है 7 इंच, आर्मोल रखा है 6.5 इंच, चेस्ट का फोर्थ पार्ट लिया 8.75 इंच, 2 इंच प्लस किया मार्जिन के लिए, वेस्ट है हमारी 28, उसका फोर्थ पार्ट लेना है 7 इंच, 2 इंच मार्जिन के लिए लेना है, 1 इंच टक्स के लिए लेना है, 1 इंच से आर्मोल की साइड गोलाई दी है। ये सिर्फ हम ऑर्गेन्जा फैब्रिक पर ही कट करेंगे, लाइनिंग पर हमें इसे कट नहीं करना। फ्रंट और बैक पार्ट हमने कट कर लिए और जो फ्रंट पार्ट है उसे Satan Fabric पर कट करेंगे और बैक पार्ट को हम ऑर्गेन्जा फैब्रिक में कट करेंगे। तो देखिए हमने यहाँ पर इसे कट कर लिया। फ्रंट पार्ट को स्टिच करना है। तो जो Satan Fabric है उसे रॉन्ग साइड पर रखना है। उसके ऊपर लाइनिंग रखते हुए हमें इसे चारों साइड से स्टिच करना है। साइड का जो एक्स्ट्रा फैब्रिक होगा ना उसे आप को कट करना है। दूसरा पार्ट भी हम इसी तरीके से स्टिच करेंगे। ये देखिए यहाँ पर दोनों ही पार्ट स्टिच कर लिए हैं। अब देखिए इस पार्ट को हमें लेना है। तो देखिए यहाँ पर जो कॉलर लगानी है उसके लिए हमें ऑर्गेन्जा फैब्रिक यहाँ पर लेना होगा। सेंटर से हमें इसे कट करना है और इसे भी हम सेंटर से कट करेंगे।
अब देखिए यहाँ पर ये ऑर्गेन्जा फैब्रिक लिया है, इसकी जो वीड्थ है वो हमने फोर इंच रखी है। आप फाइव इंच भी रख सकते हैं। उसकी जो लेंथ है वो हमें blouse के नाप की रखनी है। ये देखिए यहाँ पर इस तरीके से। अब पहले हमने Satan Fabric रखा राइट साइड पर, उसके ऊपर हमने जो ऑर्गेन्जा फैब्रिक है वो रखा हमने रॉन्ग साइड पर, उसके ऊपर Lining Fabric रखते हुए हमें इस तरीके से स्टिच करना है। तो इसे आपको कंफ्यूज बिल्कुल भी नहीं होना है। Satan Fabric रखा राइट साइड पर, उसके ऊपर ऑर्गेन्जा फैब्रिक रखा रॉन्ग साइड पर, उसके ऊपर रखी है Lining Fabric. साइड से स्टिच कर लिया। एक्स्ट्रा फैब्रिक कट करना है और जो कॉर्नर है वहाँ पर हमें एक कट लगा लेना है। तो देखिए इस तरीके से हमने इसे पलट लिया है। इसका जो कॉर्नर है वो अच्छे से निकाल लेना है। ये देखिए आप इस पर आयरन भी कर सकते हैं, अगर आयरन करेंगे तो ये अच्छे से बैठ जाएगा फिनिशिंग के साथ। तो देखिए इस पर हमने आयरन कर लिया, साइड से हम इसे स्टिच करेंगे और एक्स्ट्रा फैब्रिक कट करेंगे। एक्स्ट्रा फैब्रिक कट कर लिया, दूसरा पार्ट भी इसी तरीके से स्टिच करेंगे। तो देखिए पार्ट को साइड से स्टिच कर लिया है और ये जो पेपर था वो हमें यहाँ पे थोड़ा सा चाहिए होगा इस तरह से मार्किंग करने के लिए, ताकि इसे कितना फोल्ड करना है वो हमें यहाँ पर मेज़र हो जाए। दोनों पर मार्किंग कर लेनी है। इस तरीके से फोल्ड करते हुए आपको इसको अच्छे से आयरन करना है ताकि इस तरीके से बैठ जाए फिनिशिंग के साथ। तो देखिए यहाँ पर हमने इस पर आयरन कर लिया है अच्छे से और इसे इस तरीके से एक के ऊपर एक रखते हुए स्टिच करना है नीचे के साइड से। ये देखिए हमने इसे स्टिच कर लिया है और यहाँ से इसके ऊपर से भी हमें स्टिच कर लेना है। तो देखिए जहाँ से हमने इसे फोल्ड किया है उसके जस्ट साइड से हमें इसे स्टिच करना है। जो हमने फोल्ड किया उसके ऊपर स्टिच नहीं आना चाहिए, वरना यहाँ पर फिनिशिंग नहीं आएगी। तो देखिए इसे हमने फोल्ड कर लिया। अभी हमारा अपर पार्ट है जिसे हमने सिर्फ ऑर्गेन्जा फैब्रिक पर ही कट किया था। यहाँ पे हमें फैब्रिक लेना है तो Satan Fabric लिया, उसके ऊपर Satan Fabric को राइट साइड पर रखा, उसके ऊपर लाइनिंग रखते हुए स्टिच किया है। एक्स्ट्रा फैब्रिक कट करना है। एक स्टिच Lining Fabric के ऊपर से करना है और इसे अंदर के इस तरह से फोल्ड करते हुए स्टिच करेंगे। ये देखिए स्टिच कर लिया। अब ये जो कॉर्नर निकला हुआ है ना, वहाँ पर हमें इस तरीके से इस फैब्रिक को रखना है और इसे स्टिच करना है। तो जो ऑर्गेन्जा फैब्रिक रखा है वो हमने राइट साइड पर रखा है, इसके ऊपर साइड से भी इसे स्टिच करेंगे और जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे हमें कट करना है।
ये देखिए, इस तरीके से एक्स्ट्रा फैब्रिक कट करेंगे और अब इसे इस तरह से रखते हुए हम इसे स्टिच करेंगे। तो देखिए, यहाँ पर हमने ये फैब्रिक लगाया है इसलिए ताकि जो नेक है वो हमारा ज़्यादा डीप ना हो, छोटा ही रहे। इस तरह से अच्छे से सेट करेंगे और इसे स्टिच करेंगे। तो देखिए, एक साइड से स्टिच कर लिया, दूसरे साइड से भी सेम इसी तरीके से स्टिच करना है। तो देखिए, साइड से हमने इसे स्टिच कर लिया है और अब नीचे से स्टिच करना है इसे। यहाँ पर इस तरीके से करेंगे और इसे स्टिच करेंगे। तो जहाँ से ये फोल्ड हुआ है उसके साइड से हमें इसे स्टिच करना है, उसके ऊपर हम स्टिच नहीं करेंगे वरना उसमें फिनिशिंग नहीं आएगी। अब देखिए, यहाँ पर भी दूसरे साइड भी सेम इसी तरीके से स्टिच करेंगे। दोनों साइड से हमने इसे स्टिच कर लिया है और अब इसको इस तरीके से फोल्ड कर, करेंगे और नेक को कट करेंगे। तो आप यहाँ पे जो नेक कट करेंगे उसे आप इसको स्टिच करने के बाद ही कट करिएगा ताकि इसमें अच्छे से फिनिशिंग आ जाए। तो देखिए, यहाँ पर ही मैंने थोड़ा सा एक्स्ट्रा लिया था, तो 16.5 इंच पर मार्किंग करते हुए जो भी एक्स्ट्रा फैब्रिक है आपका आप उसे कट कर लीजिए। तो देखिए, यहाँ पर मैंने इसे कट कर लिया। अब नेक की विड्थ हमें 3.5 इंच लेनी है, नेक की लेंथ हम 3 इंच रखेंगे। इस तरह से राउंड शेप ड्रॉ करना है और इसे कट करना है। तो देखिए, इसे हमने यहाँ पर कट कर लिया है और अब जो ऑर्गेन्जा फैब्रिक है उसकी क्रॉस में हमने पट्टी कट करनी है। तो पट्टी हमने यहाँ पर कर ली, इसे इस तरीके से फोल्ड करना है और स्टिच करना है। आप चाहे तो इसे सिंगल भी लगा सकते हैं या आप पट्टी को डबल भी लगा सकते हैं। कट लगा लेना है पूरे ही नेक पर। एक स्टिच पट्टी के ऊपर से करेंगे। पट्टी को अंदर के साइड फोल्ड करते हुए एक स्टिच और करना है। तो देखिए, यहाँ पर हमने नेक को स्टिच कर लिया। साइड का जो प्रिंसेस कट का पार्ट है उसे हम स्टिच करेंगे।
दूसरा पार्ट भी स्टिच करना है इसी तरीके से। दोनों पार्ट स्टिच कर लिए, नीचे के साइड पट्टी लगाएंगे। पट्टी की विड्थ हमने 1.5 इंच रखी है। एक स्टिच हमें पट्टी के ऊपर से करना है। पट्टी को अंदर के साइड फोल्ड करते हुए एक स्टिच और करेंगे। हाफ इंच पर आर्महोल की साइड पर गोलाई देनी है, जो कि प्रिंसेस कट में बाद में ही कट करते हैं। बैक पार्ट की नेक की विड्थ 3.5 इंच रखनी है, लेंथ हमने 2.5 इंच रखी है। इस तरीके से राउंड शेप देना है। और अब देखिए यहाँ पर हमें नेक की लेंथ लेनी है 11.5 इंच। आप अपने अकॉर्डिंग इसे कम या ज़्यादा कर सकते हैं। आर्महोल की साइड पर हमें 5 इंच पर मार्किंग करनी है। इस तरीके से शेप देते हुए इसे कट करना है। तो जो अपर पार्ट है उसे हम ऑर्गेन्जा फैब्रिक में कट करेंगे और जो नीचे का पार्ट है उसे हम Satan Fabric पर कट करेंगे। तो देखिए Satan Fabric पर कट कर लिया। Satan Fabric को राइट साइड पर रखना है और उसके ऊपर लाइनिंग रखते हुए हमें इसे स्टिच करना है नेक को। तो देखिए यहाँ पर हमने नेक को इस तरह से स्टिच करना है। नेक को स्टिच कर लिया, नेक पर कट लगाना है और नेक को पलट लेना है। और नेक पर हम साइड से एक स्टिच करेंगे। बाकी साइड से भी इसे स्टिच करेंगे और एक्स्ट्रा फैब्रिक कट करेंगे। एक्स्ट्रा फैब्रिक कट कर लिया, जो अपर पार्ट था उसे हमें इस तरह से स्टिच करना है। तो जब उसने उसे स्टिच कटिंग की थी तो हाफ इंच नीचे के साइड से एक्स्ट्रा लिया था और इस तरीके से हमें इसे कट करना है। और यहाँ पर हम आई हुक की पट्टी लगाएंगे। तो यहाँ पर मैं हुक की पट्टी लगा रही हूँ, इसे हमें डबल करते हुए स्टिच करना है। एक स्टिच हम पट्टी के ऊपर से करेंगे। पट्टी को अंदर के साइड फोल्ड करते हुए एक स्टिच और करना है।
तो हुक की पट्टी लगकर कंप्लीट हो गई है और अब हम आई की पट्टी लगाएँगे। तो साइड से एक स्टिच और कर लेते हैं हम। तो हुक की पट्टी कंप्लीट कर ली, आई की पट्टी लगानी है। आई की पट्टी को विड्थ में हमने 2.5 इंच लिया और एक साइड से इसे फोल्ड कर लिया है। अब इसी तरह से नीचे के साइड रखते हुए हम इसे स्टिच करेंगे। इसके ऊपर से एक स्टिच कर लेना है ताकि जो हम पट्टी लगाए उसमें फिनिशिंग आ जाए। इस तरीके से हमने इसे स्टिच किया, इसको एक बार और फोल्ड करते हुए स्टिच करेंगे। और साइड से एक स्टिच और कर लेना है फिनिशिंग के लिए। बैक टक्स लगाएँगे। बैक टक्स की जो लेंथ है वो हम फाइव इंच रखेंगे क्योंकि जो blouse है हमारा वो क्रॉप टॉप है, ज़्यादा है उसकी लेंथ। अब देखिए यहाँ पर फ्रिल के लिए हमने सिक्स इंच की ये फ्रिल कट की है स्ट्रेट में। इस तरह से फोल्ड करते हुए हमें स्टिच करना है। तो जो बैक पार्ट था नीचे की साइड हमें इसमें पट्टी लगानी है और इस तरीके से हमें इसे पलट लेना है। तो देखिए इसे पलट लिया, इसके जो यहाँ पर जॉइंट है उसे हम सेंटर पर रखते हुए इस पर अच्छे से आयरन करेंगे। और ये Satan Fabric के लिए है, इसकी विड्थ हमने 4.5 इंच ली है। इसको भी इस तरीके से फोल्ड करते हुए पलट लेना है, जैसे हमने ऑर्गेन्जा फैब्रिक की पट्टी को पलटा था। और इसको भी सेंटर पर रखते हुए हमें आयरन करना है। तो देखिए इस पर आयरन कर लिया। टू इंच हमें प्लेन ही छोड़ना है, बाकी फिर हम इसमें प्लेट्स देना स्टार्ट करेंगे। तो प्लेट्स हमें इस तरह से देनी है कि जो हमारा आर्मोल है वो इसमें आ जाए, यानी कि पहले आपको आर्मोल को मेज़र करना है, फिर आपको यहाँ पर उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पे प्लेट्स डालनी है। पूरे ही फैब्रिक पर इसी तरीके से प्लेट्स डाली और जो Satan Fabric था उसकी भी प्लेट्स हमने डाल ली है। तो यहाँ पर देखिए जो Satan Fabric था उसका फैब्रिक मेरे पास थोड़ा सा कम था, तो मैंने सिर्फ सेंटर सेंटर पर ही इसे रखा है और इस तरीके से इसको स्टिच कर लेना है इसके ऊपर रखते हुए, क्योंकि जो Satan Fabric था उसे हमें विड्थ में 4.5 इंच लिया था और जो ऑर्गेन्जा फैब्रिक की फ्रिल थी उसे हमने 6 इंच लिया था। तो जो Satan Fabric की फ्रिल है वो हमारी छोटी है, इसलिए हमें उसको सेंटर पर इस तरह से रखते हुए उसे स्टिच करना है। ये देखिए इस तरह से पहले हमें सेंटर पर से स्टिच कर लेना है। तो देखिए हमने इनको तैयार कर लिया है। शोल्डर को स्टिच करेंगे।
दोनों शोल्डर को स्टिच करना है और आर्महोल के साइड पर हमने ये Lining Fabric की पट्टी कट की है क्रॉस में, उसे हमें फोल्ड करते हुए आर्म होल पर स्टिच करना है। कट लगा लेना है पूरे ही आर्म होल पर। एक स्टिच पट्टी के ऊपर से करना है। और आर्म होल पर पट्टी हमने लगा ली है और इस तरह से फ्रिल को रखते हुए हम फ्रिल को स्टिच करेंगे सेंटर से। तो देखिए इस तरीके से फ्रिल को हमें इस पर स्टिच कर लेना है। ये देखिए दूसरी फ्रिल भी इसी तरीके से स्टिच करेंगे। सेंटर पर पिन अप करना है और साइड से हम इसे स्टिच करेंगे। एक्स्ट्रा फैब्रिक इसका कट कर लिया है और blouse को उल्टा करते साइड से एक पैर का मार्जिन रखते हुए स्टिच करेंगे। और देखिए यहाँ पर हमने इसे फोल्ड करना है इस तरीके से और हैंड स्टिच करना है। सेंटर से पिन अप, सेंटर से हम यहाँ पर मार्किंग करेंगे फिटिंग लगाने के लिए। तो चेस्ट का फोर्थ पार्ट लेना है, यहाँ से वेस्ट का फोर्थ पार्ट लेना है। दोनों मार्किंग को मिलाते हुए हमें यहाँ पे फिटिंग लगा लेनी है। तो फ्रेंड्स हमारे डिज़ाइनर क्रॉप टॉप बनकर कंप्लीट हो गया है। तो कमेंट करके आप ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन की बटन ज़रूर दबाइएगा ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thank you.